और इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। झारखंड में सरकार गिराने की साजिश को लेकर बंगाल CID ने अपनी जांच तेज कर दी है। बंगाल CID ने मामले में झारखंड कांग्रेस के विधायक जय मंगल उर्फ Anup Singh को बयान दर्ज कराने के लिए नोटिस जारी किया है और उन्हें आज कोलकाता स्थित CID के भवानी भवन में बुलाया गया है। Anup Singh को एफआईआर के समर्थन में अपना बयान दर्ज कराना है। बता दें कि कांग्रेस तीन विधायक इरफान अंसारी, राजेश कच्छप एवं नमन विक्सल कोंगाड़ी को कोलकाता ने उनचास लाख रुपए के साथ गिरफ्तार किया था और उसके बाद Anup Singh के बयान पर रांची के अरगोड़ा थाने में जीरो एफआईआर दर्ज हुआ था और इसी एफआईआर के आधार पर पश्चिम बंगाल की पांचला थाने में दर्ज केस की जांच CID कर रही है। तो बड़ी खबर सामने आ रही है, झारखंड में जो कैश कांड हुआ था, अब इस पूरे मामले में CID छानबीन कर रही है और इस दौरान जो कांग्रेस के विधायक हैं Anup Singh, उस, उनसे पूछताछ की जाएगी। तो CID अब Anup Singh से पूछताछ करेगी। तो खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए रुख करेंगे न्यूज रूम से हमारे संवाददाता जुड़ रहे हैं आशुतोष। आशुतोष, Anup Singh से CID पूछताछ करेगी, क्या कुछ अपडेट्स है आपके पास?
बीते जो 30 जून को, माफ़ करेंगे, 30 जुलाई को जब ये मामला कलकत्ता पुलिस ने जब पकड़ा था, पंचला थाने के पुलिस ने जब हावड़ा स्थित जो पंचला थाना है उसमें जब रोड कहें कि वाहनों की जांच के क्रम में जब झारखंड से इनपुट मिला था, उसमें जो है उस, उन, तब तीन विधायकों को जब उनचास लाख के कैश के साथ पकड़ा गया था, उसके बाद यह मामला सामने आया था। और उसके बाद जो है आनन फानन में जो है इकतीस जुलाई को जो है Anup Singh ने, जो कांग्रेस के विधायक हैं, उन्होंने ही अपने तीन विधायक जो थे जिनके साथ जो वो कैश पकड़ा गया था, वो इरफान अंसारी, नमन बिक्सल कोंगाड़ी और राजे, राजेश कच्छप जो खिजरी के विधायक हैं, इन तीनों विधायकों के खिलाफ जो है उन्होंने एक कंप्लेन दिया था और उन्होंने कहा था कि उनसे भी जो है इस मामले में जो है संपर्क किया गया था और उन्हें भी बंगाल आने का और साथ में आसाम चलने की जो बात कही गई थी और दस करोड़ रुपए का प्रलोभन और साथ में जो है मंत्री पद का भी ऑफर दिया गया था। तो इस इन बात इन, ये जो जीरो एफआईआर इन्होंने अरगोड़ा थाने में, रांची के अरगोड़ा थाने में जो दर्ज कराई थी, इसी के आधार पे जो है CID जो है इस मामले की जो है जांच जो है काफ़ी तेज़ी से कर रही है।
बिल्कुल।
और इसी मामले में जो है Anup Singh से उनका जो जो उन्होंने एफआईआर में जो बातें कही हैं उसकी सत्यता की जांच के लिए और उनसे पूछताछ करेगी कि उनसे कब किस आधार पर और किस समय जो है क्या कुछ जो है बातें हुई थी और क्या कुछ आगे इसमें जो है CID करेगी, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन कुल मिलाकर कहा जाए कि जिस तरह से ये जीरो एफआईआर दर्ज हुआ था और ये कैश कांड जब झारखंड में खुलासा हुआ था, जब बंगाल पुलिस ने पकड़ा था, उसके बाद यहाँ एक तरह से कहें तो सियासी भूचाल आया था, क्योंकि कांग्रेस के विधायक जो है कहें कि बराबर जो है इस कहे कि जो है विधायकों की खरीद फरोख्त या जिस तरह से यहाँ सरकार बनाने और बिगाड़ने की जो खेल चल रहा था, इसमें शुरू शुरू से ही इनका नाम आ रहा था कांग्रेस के कई विधायकों का। और राष्ट्रपति चुनाव में भी जो है दस विधायकों ने जो है कांग्रेस के जो है कहा जा रहा है कि उन्होंने क्रॉस वोटिंग की थी। कुल मिला के जो ये मामला क्या कुछ है और इसमें कई नाम आ रहे हैं, आसाम के मुख्यमंत्री का नाम आ रहा है, उनके कुछ व्यवसायी जो मित्र हैं उनके नाम आ रहे हैं।
बिल्कुल
तो CID इस मामले की जांच कर रही है और अब देखना होगा कि Anup Singh इस मामले में क्या कुछ अपना बयान दर्ज कराते हैं और क्या कुछ वो CID के सामने अपना पक्ष रखते हैं और उसके बाद CID क्या कुछ रुख अख्तियार करती है इस मामले की।
बिल्कुल आशुतोष, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारियों के लिए। नजर बनाए रखिए, तमाम अपडेट्स आपसे लेते रहेंगे। तो कैशकांड मामले में अब विधायक, कांग्रेस विधायक Anup Singh से CID पूछताछ करेगी। बता दूं कि कांग्रेस के तीन विधायकों के पास से कैश बरामद किए गए थे, जिसके बाद उन्हें न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया और उनसे अब लगातार पूछताछ की जा रही है। और Anup Singh वही विधायक हैं जिन्होंने इन तीनों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराया था।